सर क्या ऐसी नौबत आई कि अचानक पार्टी और पद से दोनों से इस्तीफा दे दिए?
जिस तरह से JDU में गुटबाजी है, कार्यकर्ता ही पार्टी के रीढ़ होते हैं और इन सब में सर्वमान्य नेता अगर चुप रहते हैं तो निश्चित ही पार्टी दिशाहीन हो जाती है। नियत पता ही नहीं, विचारधारा ही नहीं है। ने, ने, नेता का जो हाल है आपसे छुपा नहीं है। नीति क्या है पता ही नहीं है, अवसरवादिता छोड़ आत्मसम्मान की रक्षा करने के लिए पार्टी से इस्तीफा देना पड़ा और खासकर दिन हमने चुना।
नीतीश के चहेते आप नेता माने जाते थे, काफ़ी आप भी Nitish Kumar का गुणगान करते थे, फिर Nitish Kumar से इस पर चर्चा करना उचित नहीं समझे इस्तीफा देने से पहले।
सर्वमान्य नेता ये आजकल अटकलों की राजनीति, अंदाज की राजनीति, सस्पेंस की राजनीति में ज़्यादा यकीन करने लगे हैं।
अभी हम पहुँच गए हैं JDU के पूर्व प्रवक्ता के पास। पूर्व प्रवक्ता इसलिए कि कुछ दिन पहले पार्टी और अपने पद से इस्तीफा दे दिए। हमारे साथ है डॉक्टर सुनील सिंह जी। स्वागत है आपका Bole Bharat में।
धन्यवाद आपका।
सर क्या ऐसी नौबत आई कि अचानक पार्टी और पद से दोनों से इस्तीफा दे दिए?
देखिए, नौबत की बात नहीं है। जिस तरह से हाल के दिनों में JDU का संचालन हो रहा था तो उससे कोई भी कार्यकर्ता तो दुखी होगा और आज भी कार्यकर्ताओं का स्वाभिमान की रक्षा नहीं होती है, कार्यकर्ता की उपेक्षा होती है और कार्यकर्ता ही पार्टी के रीढ़ होते हैं और इन सब में सर्वमान्य नेता अगर चुप रहते हैं तो निश्चित ही पार्टी दिशाहीन हो जाती है, रडरलेस हो जाती है।
लीडरलेस मतलब क्या Nitish Kumar उस कैपेबल में नहीं है?
नहीं, लीडर लेस लीडर अगर हो और कार्यकर्ता से दूर हो और दोनों के बीच में दीवार हो और वो दीवार ही घेर के रखे हुए है जिसको कि आप ग्रुप, कॉकस, कोटरी, गैंग जो कह लें, तो निश्चित ही पार्टी अपने और पार्टी में कोई विचारधारा जो थी, कोई विचारधारा दिखती नहीं है। पार्टी का नेतृत्व, पार्टी का नेता, नीति और नियत, तीन जो महत्वपूर्ण होते हैं उसके तीनों में हरास होता है। नियत पता ही नहीं, विचारधारा ही नहीं है। ने, ने, नेता का जो हाल है आपसे छुपा नहीं है। नीति क्या है पता ही नहीं है, अवसरवादिता छोड़ के। इन सब बातों से उहापोह की स्थिति से हमारे ऐसे कार्यकर्ताओं ने देखा कि मनोबल गिर रहा है, तो आत्मसम्मान की रक्षा करने के लिए पार्टी से इस्तीफा देना पड़ा। और खासकर दिन हमने चुना कि प्रभु श्री राम के दिन चुना, क्या प्रभु श्री राम का दिन था, कल तो पूरा विश्व राममय था।
हाँ।
उस राममय में प्रभु श्री राम के आदर्शों को मैंने स्मरण किया कि उन्होंने हठात ही अचानक अपने राजपाट छोड़ दिया, राज्याभिषेक छोड़ दिया और उनके मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहलाते हैं। उनके ऐसा पिता, उनके ऐसा पुत्र, उनके ऐसा राजा नहीं हुआ। तो जब उनके आदर्शों को याद करके हमने प्रवक्ता पद का त्याग कल कर दिया, सार्वजनिक कर दिया।
नीतीश के चहेते आप नेता माने जाते थे, काफ़ी आप भी Nitish Kumar का गुणगान करते थे, फिर Nitish Kumar से इस पर चर्चा करना उचित नहीं समझे इस्तीफा देने से पहले।
देखिए, मैं तो कहा कि माननीय Nitish Kumar जी के व्यक्तित्व, उनके कार्यशैली, उनके विकास पुरुष की छवि, उनके सुशासन बाबू की छवि से प्रभावित होकर ही मैं राजनीति में आया और उनका काफ़ी स्नेह मिला। विभिन्न पदों पर रहा, चिकित्सा प्रकोष्ठ के अध्यक्ष, प्रदेश महासचिव, लंबे समय तक प्रवक्ता रहा मैं और उनके साथ काम करने का अच्छा अनुभव रहा। लेकिन हाल के दिनों में उनकी जो स्थिति और पार्टी की स्थिति हुई, वो कहीं ना कहीं हमें पार्टी से विमुख होने का कारण बनी। और जहाँ तक आप कहते हैं उनसे बात हुई नहीं हुई, देखिए हम लोग का आंतरिक मामला है, अंदर की बात है, क्या कहनी है। लेकिन हाँ, वहाँ से पार्टी छोड़ना हमारे लिए एक बड़ा ही पेनफुल डिसीजन था, क्योंकि बहुत लंबा एसोसिएशन था माननीय Nitish Kumar जी से और पार्टी से।
दो सवाल और रखेंगे सर। आज जिस तरह से राज्यभवन पहुँचे थे Nitish Kumar जी, राज्यपाल से 40 मिनट तक लगातार बात हुई है, तो क्या लगता है, क्या ये निकल के सामने आ सकता है कि 2024 में सरकार बदल जाएगी?
देखिए, यही तो बात है। सर्वमान्य नेता ये आजकल अटकलों की राजनीति, अंदाज की राजनीति, सस्पेंस की राजनीति में ज़्यादा यकीन करने लगे हैं। इशारात्मक राजनीति पहले नहीं करते थे वो, इशारात्मक राजनीति, अटकल की राजनीति। तो अब देखिए एक सामान्य सी भेंट जो कि वो वो जनता को विश्वास में लेके भी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे इश्यूज हैं, बहुत सारे यूनिवर्सिटी में वीसी अपॉइंटमेंट होने वाले हैं, बजट सत्र आने वाला है, उसमें मिले होंगे, या सरकार बदले, जो भी करना है। लेकिन ये अटकलों की राजनीति और दुर्भाग्यवश कुछ वर्षों से बिहार की राजनीति एक व्यक्ति के दिमाग में क्या चल रहा है इसके इर्द गिर्द घूम रही है। आप पत्रकार भी उसी में उलझे हुए हैं, अधिकारी भी उसमें उलझा हुआ है, सारा अमला जमला सब उसी में उलझा हुआ है, महकमा उसी में उलझा हुआ है, विकास कार्य ठप है, शिक्षा, स्वास्थ्य, अन्य चीजें का क्या जो हाल है वो देख रहे हैं। इसी में उलझने का हमें लगता है कि जो कुछ करना हो करे, एक विचारधारा पर करे, और इस तरह के चीजों को और इस तरह के चीजें जो कि विचारधाराहीन राजनीति हो, हमें लगता है प्रश्रय न तो हमें देनी चाहिए ना और किसी को देनी चाहिए इस बात को।
एक आखिरी सवाल रहेगा, ललन सिंह के आप काफ़ी नज़दीक से जानते हैं, उनको कुछ दिन पहले अध्यक्ष पद से इस्तीफा देना पड़ा। क्या जो उपेंद्र कुशवाहा, जो आरसीपी सिंह का जो हश्र हुआ था, जो हाल हुई थी, क्या ललन सिंह का भी वही होने वाला है?
देखिए, माननीय ललन सिंह जी एक बड़े नेता हैं, हमारे पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, और जो आपने कहा कि मैं उन्हें बहुत अच्छी तरह जानता हूं, नहीं, मैं उनके साथ काम करने का बहुत नज़दीक से सौभाग्य मुझे प्राप्त नहीं हुआ और मुझे उनके बारे में बहुत जानकारी नहीं है। लेकिन जिस तरह से JDU में गुटबाजी है और हमें लगता है कि विभिन्न गुटों की आपसी प्रतिस्पर्धा और नूरा कुश्ती में ये हटे हैं, और लेकिन आम कार्यकर्ता का दुराव शीर्ष नेतृत्व से है। और जहां तक पोस्टर से आउट होने की बात है, तो हमने जो देखा सुबह मॉर्निंग वॉक में राहुल परमार जी का और संतोष कुशवाहा जी का जो पोस्टर लगा हमें, उसमें तो ललन सिंह जी का फोटो था।
छोटे-छोटे जगहों पर लगे हैं, जो बड़े होर्डिंग लगे हैं, जो बड़ा-बड़ा गेट लगा है, जैसे वेटनरी कॉलेज के पास आप देखते हैं JDU ऑफिस के, बीजेपी या JDU ऑफिस के जो बीच में लगा है, उससे बड़े-बड़े जो होर्डिंग लगे हैं उस पर उनके पोस्टर नहीं है। छोटे-छोटे पोस्टर जहां लगे हैं उस पर उनकी फोटो है अवेलेबल।
जब पूरा JDU का नेतृत्व ही ग्रुप चल रहा हो और उसमें सीसॉ बैटल होता रहे, तो इन सब नूरा कश्ती में कभी किसी का फ़ोटो हटेगा, कभी किसी का फ़ोटो लगेगा, ये सांकेतिक राजनीति होती रहेगी। इसी से तो JDU को बचना है। इन गुटबाजी के विभिन्न छत्रपों के आपसी नूरा कुश्ती से कार्यकर्ता का मनोबल टूटता है, कार्यकर्ता इग्नोर फील करते हैं, कार्यकर्ता ठगा सा फील करते हैं, कार्यकर्ताओं की उपेक्षा होती है, कार्यकर्ताओं के स्वाभिमान की रक्षा नहीं होती है और फलतः पार्टी कमज़ोर होती है, टीका टिप्पणी नहीं बनता।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
अब क्या लगता है 2024 में नीतीश जी का जो नीति और रणनीति है फिर से बदलेगा क्या, फिर से वो एनडीए के साथ जाएँगे? ये देखना बहुत दिलचस्प रहेगा।
आइए।
फिलहाल इस खबर में इतना ही, दीजिए हमें इजाज़त, धन्यवाद।